हेलो दोस्तों स्वागत है आप लोगों का भारत मोटोस के एक और नई वीडियो में आज हमारे पास आई होंडा की ऑल न्यू जैज इस गाड़ी के उपर बारिस गिरने की वज़े से पेड गिर गया है अब देख सकते हैं उपर में उपर के भाग में गाड़ी के डेमेज है पीछे से डेकी भी डेमेज हूँ यह राइट शैड कोटर पैनल भी उपर से डेमेज है पीछे का रिवर्स लाइट भी तूट गया ह पीछे का ग्लास भी तूड़ गया है यह डिकी के नीचे भी डेंट पड़े हुए थोड़े और रियर बंपर भर भी स्क्रेचेश पड़े हुए है लेफ साइड उपर थमली में भी गोबा पड़ा हुआ है और टॉप पूरा डेमेज हो चुका है तॉप पर बहुत बड़े डेंट पड़े हुए है यह पूरी साल आ गई है टॉप पर और लेफ साइड उपर थमली पर भी डेंट पड़ा हुआ है यह वीडियो जब जाड़ कि रहा है उस टाइम का है यह वीडियो हमें पार्टी ने सेंड किया है पार्टी के घर के पार्किंग में यह गाड़ी खड़ी हुई थी और बारिस के वक्त हवा चलने की वज़े से यह पेड़ तूट कर गाड़ी के उपर गिर गया इस वज़े से ऊपर का टॉप और डिकी डेमेज हो चुका है यह देख सकते है लेफ साइट का फैंडर बी डेमेज है वह पार्टी का पहले है प्रेड़ गिरने की वज़े से नहीं है यह पहले से डेमेज है इसे भी हमें रिपैर करना है कि अब करेंट पंपर भी हमें पेंट करना है कि अब कि अब कि अब कि अब कि अब कि कि अब कि अब कि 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 अच्छे लिए गारे में काम शुरू करते हैं जब से पहले हमें डेकी का पीछे का इत्रीम निकालना पड़ेगा जिस वज़े से अंदर जगा हो सकते तो टेंटिंग का प्रोसेश ठीक सरीके से हो सकते कि अच कि अचलगे ओपर यादा पुशी बैंक पर आता इक स dont नहीं ही हाएं कर दो कि अवंने करने के लिए हमने ऊपर अंदर से रूफ टॉप बेंकाल लिया है बार खोड़्द लिया है उससे यह से धेंटर को टेंटिंग करने के लिए जगा मिल सके कि झाल झाल अब टेंटी का प्रोसेस स्टार्ट हो गया है इसके दर फाइल से टीप टीप कर पत्रे को सीधा करना पड़ा है इसे जो पत्रे पर जो भी टेंट है वो निकल जाते है और पत्रा सीधा हो जाता है इसे इसलिए टीप कर पत्रे को सीधा करना पड़ते है यह हमारा वक्षॉप के डेंटर है हामिद भाई के उपर के बाग में अंदर से कोई जगा नहीं है डेंट उठाने के लिए इसलिए हमने डेंट पूलर का इस्तमाल किया है डेंट उठाने के लिए अब हमने जो गाड़ी के पार्ट्स पेंट करना है उसे 320 ग्रेट के पेपर से सेंड आउट कर दिया है डल कर दिया है उसे जिसे पुट्टी प्रोपर बैठ सकें अब हुआ है अब हुआ है कि गाड़ी पर लू लापी फुट्टी भर दी गई है यह डेंटिंग करने से जो बोड़ी पार्ट्स के ऊपर छोड़ी से स्क्रेचिस पढ़ जाते है उसे फिल करने के लिए फुट्टी बढ़ना पढ़ता है जो उपर डेकी में डेमेज है था वो रिपेर किया था उसलिए पुट्टी फिलर यूज़ किया गया है झाल झाल अब हमने पुट्टी को गिस कर चिकना कर दिया है जो भी एक्स्ट्रा का पुट्टी था वो निकल गया है अब खिए लो गया है कि यह उपर टॉप भी इसके प्रेंट के लिए रेडी कर दिया है एक एंड़ भी इसकी आगे कि यह उपर प्रोग दो कि यह उपर टवझ् सक्क्राइट सबस्टारि mana-ख कि इसके लिएम् theatre il अब गाड़ी में टुक्य प्राइमर का कोट किया है यह हाडनर बेस्ट प्राइमर है यह लापी पुट्टी को और पत्रे को पकड़ लेता है इस विज़े से कलर पपड़ी बनके नहीं निकलता और पेंट की लाइप इंक्रीज होती है को आप अब प्राइमर के टोटल टू लेयर लेएंगे और अब पर अब आइप अइट थारे इस को चीए है पूरी गाड़ी टेपिंग करी हुई है देख सकते हैं आप यह पूरी जो उपर का टॉप और थंखमली का बाग है वह पूरा पेंट होगा इसलिए हमने इसे पूरा कवर कर दिया है कि पूरी गाड़ी खराब ना हो अब अब पेंट का प्रोसेंस टार्ट हो गया है गाड़ीट पर पेंट अपलाए करेंगे यह मेटालिक पेंट है इसमें क्लियर कोट करना पड़ता है तोटल थ्री लेयर्स ओफ पेंट लगेगा और टू लेयर्स ओफ क्लियर कोट लगेगा अगर आपको हमारा काम पसंद आये तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए हम इसा ही वीडियो लाते रहेंगे आपके लिए आपका लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिये और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिये ठेंक्यू प्रुब्स चार प्रुब्स लेयर कोट का प्रोसेस स्टार्ट हो गया है लगेगा इससे प्रेंट को प्रोटेक्शन मिलता है गाड़ी में साइन आती है इससे प्रोपने किसी हाई ग्लोस साइन आ रही है प्रोसे ओ्रोसेसस साइन इससे करूँ का इससे और टॉड़ी में साइन झाल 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 गाड़ी पेंट हो गई है अब गाड़ी में बेक साइड दीकी का गलस लगाने का काम कर रहे हैं गलस लगाने के लिए पहले ऐसा सीलेंट अप्लाई करना पड़ता है गलस को प्रोपर तरीके से एलाइन करना पड़ता है फोड़ा भी आगे पीछे अगर लग जाएगा वो तो इसमें पाने लिकेज हो सकता है और साइड में इसमें जो दो ब्रेक लाइट लगी हुई है वो भी लगने में तकलिप आ सकती है इसलिए पूरा ध्यान रखना पड़ता है गलास प्रिटिंग कर दोगे कि अगलास लगाने के बाद उसे एक जगा पर सेट करने के लिए इसे टेप रोल लगाना पड़ता है इस वज़े से गलास खिल नहीं सकता और वो एक जगा फिक्स हो जाता है कि गाड़ी का काम पूरा हो गया है अब देख सकते गाड़ी का फाइनल रिजल केसा है फीछे जो डिकी पर आपको डेंट बताये थे वह विल्कुल भी क्लियर हो चुके है अब करके डेकी का भाग भी रिपेर हो चुका है और उपर के देंट सब निकाव जीए जाए यह द्रेक लाइट हमें रिवर स्लाइट मेली नहीं है अब कंपनी में ओडर करके मंगानी पड़ेगी इस वज़े से पार्टी को भी जल्दी है तो मिने डाला में है अब और साइन भी देख सकते हो अब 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 पर अब अब सलyuब तो थमले दिख रहा है यह पूरा क्लियर कोट किया गया है अबरकर टॉप भी पूरा क्लियर कोट किया गया है अब लास हमने और इजनल कंपनी का ही डाला है तो हिटिंग एलिमेंट रिलाइव ग्लास है यह डिशोगर वाला कैसा लगा आप लोगों को यह काम नीचे कमेंगा बताएं लाइक कीजिए वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्स्राइब के जिए उन्हें सही वीडियो से लाते रहेंगे वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत सुप्रिया बच्पों के उन्हेंन cob लेखने के लिए झाल झाल